बरसाद पी आकर चली गई, बादल बिगरज कर बरस गई इसी गाने की पंतियों की तरह आना और जाना ये तो निसर्ग का नियम है हर दिन आता है चला जाता, सब्ता हो आता है चला जाता है, साल आते हैं चले जाते हैं, रुटू आते हैं चले जाते हैं इसी तरह बरसाद का मुसम भी आया और चला गया, अब सर्दी के दिन आ गए, सर्दी के दिनों के बाद गर्मी के दिन आएंगे बरसात के दिनों में किसानों को बरसात का इंतजार रहता है कब बरसात होगी और हम हमारे खेत में बीज बोएंगे आप लोगों ने चातक पक्षी का तो नाम सुनाई होगा चातक पक्षी को भी बरसात के पानी का बड़ा इंतजार रहता है क्योंकि चातक, नदी, नालो, जर्ने का पानी नहीं पीता, सिर्फ बरसात का ही पानी पीता है गर्मी के दिनों में बच्चों को इंतजार रहता है चुट्टियों का कब चुट्टिया लगेंगी और हम अमारे मम्मी पपा के साथ कही बाहर गुमने जाएंगे गुर्हीन को इंतजार रहता है कब सर्दी के दिनों में हरी-हरी सबजी या मार्केट में आएंगे किसी को इंतजार रहता है जाब लगने का तो किसी को इंतजार रहता है अपाइंटमेंट लेटर कब आहेगा याने हर एक को किसी का ना किसी का इंतजार रहता है धन्यवाद चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले